हेलो एवरीवन, आप देख रहे हो allstudyeasily चैनल। आज हम पढ़ेंगे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो हमेशा नाइन्थ टेंथ क्लास में एक नंबर का क्वेश्चन आता है। तो क्वेश्चन है देखिए आपका science का, वास्तविक प्रतिबिंब किसे कहते हैं। क्या है क्वेश्चन? वास्तविक प्रतिबिंब किसे कहते हैं। ये जरूर क्वेश्चन हमेशा एग्जाम में आता है, तो आप लोग इसको समझिएगा, रटिएगा नहीं। तो चलिए हमारी वीडियो स्टार्ट करते हैं। किसी प्रकाश स्रोत से आ रही प्रकाश की किरणें, क्या कहा गया है? किसी प्रकाश स्रोत से आ रही प्रकाश की किरणें परावर्तन या अपवर्तन के बाद, क्या है? परावर्तन या फिर अपवर्तन के बाद जिस बिंदु पर वास्तव में मिलती हैं, क्या कहा गया है? जिस बिंदु पर वास्तव में मिलती हैं तो उस बिंदु को उस वस्तु का वास्तविक प्रतिबिंब कहते हैं। क्या कहा गया है? किसी प्रकाश स्रोत से आ रही प्रकाश की किरण, मान लीजिए यह है, यहाँ से प्रकाश आ रहा है, ठीक है ना। परावर्तन और अपवर्तन के बाद जिस बिंदु पर वास्तव में मिल मिलती हैं, ठीक है ना, जिस बिंदु पर वो लोग क्या कर रही हैं, वास्तव में मिल रही हैं, ठीक है ना, तो उस बिंदु को उस वस्तु का वास्तविक प्रतिबिंब कहा जाता है। ठीक है, इसे पर्दे पर प्राप्त किया जा सकता है। इसे क्या किया जाता है? पर्दे पर प्राप्त किया जा सकता है। सिंपल सा था, एक नंबर का क्वेश्चन आएगा तो आप इस तरीके से लिखते आएंगे तो आपको फुल मार्क्स मिल जाएंगे। क्या था, एक बार फिर से हम रिपीट कर लेते हैं। किसी प्रकाश स्रोत से आ रही प्रकाश की किरणें परावर्तन या अपवर्तन के बाद जिस बिंदु पर वास्तव में मिलती हैं तो उस बिंदु को उस वस्तु का वास्तविक प्रतिबिंब कहते हैं। इसे पर्दे पर प्राप्त किया जा सकता है। तो ये थी आज की वीडियो। आई होप आपको समझ में आया होगा, पसंद आई होगी वीडियो। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन जरूर दबाएं ऐसे आने वाली वीडियोस के लिए। Thank you.